नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चार नवंबर को देवउठनी एकादशी है। कुछ लोग देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी विवाह करते हैं और कुछ लोग द्वादशी के दिन तुलसी का विवाह करते हैं। तुलसी जी का विवाह शनिवार को पाँच नवंबर को अगर द्वादशी में करना हो तो आपने उस दिन करेंगे, और अगर आपने देवउठनी एकादशी के दिन करना हो, जैसे कि आपके जो भी रिवाज हो, जिस तरह से भी आपके क्षेत्र में किया जाता हो, तो वो आप करेंगे <clears throat> चार नवंबर को। देवउठनी एकादशी चार नवंबर को है। आप हमेशा देखते हैं कि मैं जो वीडियो लाती हूँ वो लगभग विवाह से संबंधित ही होते हैं। उन माता-पिता की परेशानी को दूर करने के लिए जो बच्चों के विवाह की परेशानी को झेल रहे हैं, उन बच्चों की परेशानी दूर करने के लिए जो विवाह की देरी की पीड़ा को झेल रहे हैं। तो आज का हमारा जो उपाय है वो इतना ही आसान है। हमारे पास इस साल का 2022 का अंतिम मौका है कि हम इस शुभ दिन में, इस चमत्कारी दिन में एक ऐसा उपाय करें जिससे कि तुरंत विवाह के योग बने। और मैं जो आज उपाय बता रही हूँ उससे आप देखिएगा कि तुरंत विवाह योग बनेंगे। इस उपाय को मैं कहूँगी कि माता-पिता ज़रूर करें, और अगर माता-पिता किसी कारण ना कर पाएँ तो बच्चे करें। <clears throat> लेकिन कहूँगी ज़रूर कि ये माता-पिता ही करें, क्योंकि मैं जो कुछ बताने वाली हूँ उपाय में, जिस तरह से करना है उपाय, वो माता-पिता कर लें, ज़्यादा अच्छा है। हाँ, बच्चों का इसमें रोल हो सकता है, लेकिन वो कैसे होगा वो मैं आपको बताऊँगी। अगर आप वीडियो पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी संवार सकता है, और आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी संवारने के साथ आप पुण्य के भागी बन सकते हैं। और आपका एक सब्सक्राइब हमारी हौसला अफजाई करता है कि हम और भी अच्छे अच्छे आपकी परेशानियां दूर करने के लिए वीडियो लेके आएँ। तुलसी विवाह की हम बात कर रहे हैं देवउठनी एकादशी के दिन। एक तो आप शीघ्र विवाह के लिए, ये मैं माता-पिता से बात कर रही हूँ कि एक तो तुलसी विवाह के दिन, चाहे आप द्वादशी को करें चाहे देवउठनी एकादशी के दिन करें, लेकिन उस दिन एक काम करिएगा कि एक तो आपको विष्णु भगवान का मंदिर देखना होगा। अगर विष्णु भगवान का मंदिर ना हो तो कृष्ण भगवान का मंदिर देख सकते हैं, माँ राधिका कृष्ण भगवान का। और इसके साथ ही अगर वो भी ना हो तो भगवान श्री राम माता सीता का भी हो सकता है। विष्णु स्वरूप जितने भी हैं उनमें से किसी का भी नंबर हो, मंदिर हो सकता है। <clears throat> उस मंदिर में आपको सात हल्दी की गांठ और इसके साथ ही आपको लेना है थोड़ा सा चने की दाल, एक मुट्ठी लगभग चने की दाल, सात हल्दी की गांठ, एक मुट्ठी चने की दाल। इसके साथ ही आपको लेना होगा उसमें विष्णु भगवान को अर्पित करने के लिए थोड़ा सा गुड़, थोड़ा सा गुड़ लेना होगा आपको। और गुड़ मतलब यानी कि इतना तो हो थोड़ा सा, बिल्कुल एक छोटी सी डली ना हो, थोड़ा गुड़ इतना हो कि कम से कम जो मिलता है बाज़ार में एक पेड़ा टाइप जो मिलता है उतना तो गुड़ होना ही चाहिए आपके पास। और चने की दाल आप एक मुट्ठी ले लें, सवा मुट्ठी ले लें, आप ले लें इतनी दाल। <clears throat> इसके साथ ही थोड़ा सा अगर आप केसर ले लें तो, वैसे देखिए बाज़ार से केसर महंगा आता है, लेकिन अगर एक बार एक डब्बी लेके ला के रख लें तो बहुत सारे ऐसे उपाय हैं केसर के विष्णु भगवान को प्रसन्न करने के लिए, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए बहुत सारे उपाय हैं। और बाकायदा बिल्कुल केसर से किए गए उपायों से काम बनता है और चमत्कार होता है जीवन में। तो एक केसर की डब्बी ला के रख लें, उस केसर की डब्बी से थोड़ा सा केसर डाल के बच्चा हो तो उसके हाथ लगवा लें, अन्यथा माता पिता संकल्प लेकर बच्चों के विवाह की प्रार्थना विनती के साथ इसे पीले कपड़े में एक पोटली बनाकर छोटा सा पीला चाहे रुमाल ले लें, चाहे उससे बड़ा थोड़ा कपड़ा ले लें, वो लेकर उसकी पोटली बनाकर विष्णु भगवान के मंदिर में ये देवउठनी एकादशी के दिन या तुलसी विवाह जिस दिन भी करें आप, द्वादशी हो चाहे एकादशी हो, जिस दिन तुलसी विवाह करें उस दिन विष्णु भगवान के मंदिर में इस पोटली को जरूर छोड़ के आना बच्चों के विवाह के लिए विशेष तौर से। ये आपके पास अंतिम मौका है देवउठनी एकादशी को पर उपाय करने का बच्चों के विवाह के लिए। आपकी सारी परेशानी दूर होगी। जो बच्चों के विवाह की उम्र निकली जा रही है, नहीं निकलेगी, तुरंत विवाह के योग बनेंगे। बच्चे भी जो परेशान हैं वो भी, उनकी भी परेशानी दूर होगी। एक लीजिएगा तुलसी के सात पत्ते। आपको तुलसी के सात पत्ते पहले दिन ही तैयार कर लेने चाहिए, अपने पास रख लेने चाहिए। तुलसी के सात पत्ते लेकर, जैसे कि आप अभी कल के दिन भी ले सकते हैं, लेकिन परसों के दिन आप तुलसी के पत्ते लेंगे, ले सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन कल देवउठनी एकादशी है, सो एकादशी के दिन पत्ते नहीं ले सकते, उल्टा परसे ले, परसों ले सकते हैं आप, या फिर कहीं हो टूटे हुए पड़े हों तो ले लीजिएगा। सात तुलसी के पत्तों पर सात, एक एक पत्ते पर एक एक बिंदी हल्दी की लगा के <clears throat> Shaligram जी और माँ तुलसी को इनको अर्पित करें। विशेष तौर से शालिग्राम जी के आगे रखें बच्चों के विवाह की कामना को लेकर। सात तुलसी के पत्तों पर एक एक हल्दी की बिंदी लगा दें और शालिग्राम जी के आगे तुलसी विवाह हो रहा हो तो वहाँ पर रखें। ये काम आप अपने घर में विवाह हो रहा हो तो वहाँ भी कर सकते हैं, किसी के घर में विवाह हो रहा हो तो वो वहाँ भी आप ये सात पत्ते रख के आ सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। इसके साथ ही आपको एक शुद्ध देसी घी का दीपक तो तुलसी जी के पास जलाना ही है, और इसके साथ ही आपको माँ तुलसी को श्रृंगार की सामग्री, रोली मोली सारी चीज़ें अर्पित करनी चाहिए। कोशिश करिए ज़रूर अर्पित करें, और उसमें से कुछ चीज़ें अगर आप चाहें तो अपने बेटे बेटियों के विवाह के लिए रख सकते हैं, अन्यथा आप सारा श्रृंगार का सामान किसी को दान कर दें, वो ज़्यादा अच्छा है, दान बहुत अच्छा है। अब बताती हूँ आपको कि बच्चों को खिलाना क्या है। देखिए, थोड़ी सी मिश्री के दाने ले लीजिएगा, थोड़ी सी मिश्री के दाने उसके साथ ही दो इलायची यानी कि एक जोड़ा इलायची, ये आपको शालिग्राम जी के आगे अर्पित करना है। तुलसी माँ और शालिग्राम जी के आगे, जहाँ शालिग्राम जी रखे हुए हों तुलसी जी के आगे, तुलसी जी के आगे तो अपने आप ही अर्पित हो जाएंगे जब आप शालिग्राम जी के आगे रखेंगे, क्योंकि शालिग्राम जी खुद तुलसी जी के अंदर ही क्यारे में, उसमें गमले में रखे हुए होते हैं। तो आप शालिग्राम जी के आगे रखना एक जोड़ा इलायची का, यानी कि दो इलायची और थोड़ी सी मिश्री, वो आप रखना पूजा में ज़रूर। आप अपनी सारी पूजा करना और पूजा करने के बाद आप वो उठा के आपको, अगर बच्चे पास में हों आपके, तो बिल्कुल उसी वक्त वहीं उनको गिटने के लिए दे दीजिए, यानी कि खाने के लिए दे दीजिए आप उनको, है ना। पानी से चाहे इलायची गिट जाए, चाहे वो मिश्री गिट जाए, चाहे वो चबा के खा लें उसे, कुछ भी खा लें, उनको उसी वक्त दे दीजिएगा अगर बच्चे पास में हो। बेटा परेशान हो तो विवाह को लेकर तो बेटे को खिलाइए, और बेटी परेशान हो तो बेटी को खिलाइए। और अगर बच्चा बच्ची पास में ना हो तो कोई बात नहीं, आप इसे संभाल के रखिएगा। इसको पूजा सामग्री विसर्जन करें, उसके साथ मत बाहर भेज दीजिएगा। आप इन दो चीज़ों को तो संभाल कर रखिएगा। जब भी बेटा बेटी बाहर कहीं हो, घर में आ जाएं, तो उनको सबसे पहले ये खाने के लिए दीजिएगा, चाहे एक दिन बाद, दो दिन बाद। आप देखिएगा तुरंत तुलसी विवाह की ये चीज़ बच्चों को खिलाते ही उनको तुरंत विवाह के योग बनेंगे, शीघ्र विवाह के योग बनेंगे, आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी, सारे ग्रह दोष, विवाह दोष सब दूर हो जाएंगे और तुरंत विवाह इसी कार्तिक महीने में होगा बच्चों का या अगले महीने में होगा। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में जय तुलसी माँ, जय शालिग्राम जी, जय विष्णुदेव अवश्य लिखें। Thanks for.